India का सबसे बड़ा airport बनाया जा रहा है ग्रेटर noida से थोड़ा आगे जाकर jewar में। ना सिर्फ india का बल्कि ये एशिया का भी largest हो जाएगा और वर्ल्ड का थर्ड largest होगा नंबर ऑफ रनवेज के बेसिस पर। बनने के बाद छह एक्टिव रनवेज होंगे इस पर। एक लाख करोड़ रुपए से ज्यादा लगेंगे इसे बनाने में और खुलने के बाद बारह करोड़ पैसेंजर्स को हैंडल कर पाएगा हर साल। कंपैरिजन के लिए अगर अभी india का largest airport देखें जो है I G I airport, वो छह सात करोड़ पैसेंजर्स ही हैंडल कर पाता है एक साल में। तो Noida international airport उससे डबल कैपेसिटी हैंडल कर पाएगा पूरा खुलने के बाद। सात हज़ार दो सौ एकड़ में फैला होगा ये, जिसमें चार या पांच टर्मिनल्स बनेंगे। तो सवाल ये उठता है कि I G I airport जो ऑलरेडी देश का सबसे बड़ा airport है, तो उससे भी बड़ा नया airport सिर्फ अस्सी किलोमीटर दूर बनाने की क्यों जरूरत पड़ी? I G I airport अभी नाइन्थ नंबर पर आता है दुनिया में और रिसेंटली इसका फोर्थ रनवे भी खुला है, जिससे अब दो हज़ार flights हैंडल कर पाएगा ये एक दिन में। इसके अलावा delhi में दो और एयरपोर्ट्स हैं, Hindon Airport और Safdarjung Airport. तो क्या उन्हें एक्सपेंड नहीं किया जा सकता था? इसके बारे में जानने के लिए हमें नाइनटीन एटीन में जाना पड़ेगा, जब delhi का पहला airport बना था। ये लुटियंस delhi के सदर्न बाउंड्री पर बना था, जिसका नाम था विलिंगडन एयरफील्ड। ये airport कम और ओपन फील्ड ज्यादा था, क्योंकि तब ग्रास रनवेज और टेंट्स को ही एयरफील्ड कहा जाता था। उस टाइम नए नए एयरप्लेन्स आए थे india में और ज्यादातर तो ब्रिटिश रॉयल एयरफोर्स के ही थे, जो कि वहां पे प्रैक्टिस और एक्सरसाइजेस करते थे। विलिंगडन एयरफील्ड नाम दिया गया लॉर्ड विलिंगडन के ऊपर, जो वाइसरॉय और गवर्नर जनरल बने india के। मगर इसके बाद भी दस साल लग गए थोड़ा बहुत infrastructure बनने में, जब पहली कमर्शियल flight लैंड हुई नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में। इस एयरफील्ड को एक छोटे से एरोड्रोम में कन्वर्ट कर दिया गया और ग्रासी रनवेज डर्ट रनवेज में बदल गए। अभी एसफॉल्ट और कंक्रीट के रनवेज तो काफी देर बाद आए थे। ये india का सेकंड एरोड्रोम था mumbai के जुहू एरोड्रोम के बाद। थोड़ा और कमर्शियलाइज हुआ और सर्विसेज स्टार्ट हुई। delhi फ्लाइंग क्लब भी उसी टाइम स्टार्ट हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी एट में। ये क्लब बन गया रिच flight एंथुजियास्ट के लिए, जो अपनी पर्सनल फ्लाइट्स लेते थे इस एरोड्रोम से। इन्हीं चीजों के लिए ये एरोड्रोम थोड़ा बहुत तो यूज होता रहा, लेकिन मेन यूजेज इसका स्टार्ट हुआ वर्ल्ड वॉर टू के दौरान, जब एयरफोर्स को इसकी जरूरत पड़ी। ये साउथ अटलांटिक फेरी रूट का भी एक पार्ट बन गया, जिसमें एलाइज की air force critical war material को ट्रांसपोर्ट करने के लिए इसका इस्तेमाल करती थी। और क्योंकि उस टाइम प्लेन्स की रेंज भी थोड़ी सी होती थी, तो उनको हर थोड़ी देर में रुकना पड़ता था रिफ्यूल करने के लिए, इसलिए इतने सारे स्टॉप्स के साथ इस फेरी रूट को बनाया गया। नाइनटीन फोर्टी सेवन में india पाकिस्तान वॉर में भी इस airport का काफी इस्तेमाल हुआ। उस टाइम ज्यादातर एयरफोर्स की फ्लाइट्स ही चलती थी, कमर्शियल फ्लाइट्स बहुत रेयर होती थी। इंडिपेंडेंस के बाद delhi की पॉपुलेशन बढ़ी और एरिया भी काफी एक्सपैंड हो गया, जिससे airport जो पहले बाउंड्री पर था, बिल्कुल बॉर्डर पर, अब वो बीच में आ गया। उसके आसपास सारी सिटी स्प्रेड आउट हो गई, नई नेबरहुड्स बनने लगे, जिससे airport के ज्यादा एक्सपैंड करने की जगह बची नहीं। इसका नाम भी तब चेंज कर दिया गया विलिंगडन airport से Safdarjung Airport, पास के सफदरजंग टोंक के ऊपर। ये delhi का मेन airport था और पैसेंजर फ्लाइट्स बढ़ने लगे इंडिपेंडेंस के बाद से। इतनी बढ़ गई कि नाइनटीन सिक्सटी टू में इसके सारे कमर्शियल ऑपरेशंस को शिफ्ट करना पड़ा नए Palam Airport में। इसमें बढ़ते ऑपरेशंस के साथ एक और रीजन था कि जो मॉडर्न जेट इंजन्स थे वो ज़्यादा पावरफुल और ज़्यादा एफिशिएंट हो गए थे पहले वाले इंजन से। एयरक्राफ्ट के साइज भी काफ़ी बड़े हो गए थे, ज़्यादा लोगों को अकोमोडेट कर सकते थे, तो उनको ज़्यादा जगह भी चाहिए थी लैंडिंग और टेक ऑफ करने के लिए। एक साइड नोट, आपने ये चीज़ नोटिस की होगी कि पहले पुराने एयरपोर्ट्स में दो या तीन रनवेज होते थे क्रॉस शेप्ड में, जो बीच में इंटरसेक्ट करते थे एक दूसरे से। इसका मेन रीजन था कि जो पहले के प्लेन्स होते थे लैंडिंग और टेक ऑफ करते हुए ज़्यादा क्रॉस विंड हैंडल नहीं कर पाते थे। पायलट्स को पहले मेजर करना होता था कि विंड किस डायरेक्शन में ब्लो कर रही है, फिर उस हिसाब से वो वाला रनवे यूज़ करते जो सबसे ज़्यादा उनके लिए यूजफुल होता। तो तीनों में से एक ही रनवे यूज़ होता एक टाइम पे, लेकिन वो डायरेक्शन ऑफ विंड के ऊपर बेस्ड होता। एक aeroplane को टेक ऑफ और लैंड करने के लिए हेडविंड की जरूरत होती है, जिसमें विंड सामने से ब्लो कर रही होती है डायरेक्शन ऑफ ट्रेवल के ऑपोजिट, क्योंकि विंग्स को जितनी ज़्यादा हेडविंड मिलेगी वो उतनी ज़्यादा लिफ्ट जनरेट कर पाएगा। इससे वो कम रनवे का इस्तेमाल करेंगे टेक ऑफ और लैंडिंग के समय। आजकल के प्लेन्स इतने पावरफुल हैं कि ज़्यादा क्रॉसविंड को भी आसानी से हैंडल कर सकते हैं, इसलिए अब हमें इतने क्रॉस रनवेज देखने को नहीं मिलते। एनीवे, टॉपिक पर वापस आते हैं। नाइनटीन सिक्सटी टू में सारे कमर्शियल फ्लाइट्स को ज़्यादातर Palam Airport में शिफ्ट कर दिया गया था, जो कि तीस साल पहले खुला था नाइनटीन थर्टी टू में। ये भी तब एयरफोर्स बेस ही था। ये delhi के साउथ western बाउंड्री पे लाई करता है, द्वारका के पास। पहले इसमें भी दो क्रॉस रनवेज होते थे, जिसमें से एक को टैक्सीवे में कन्वर्ट कर दिया गया और दूसरे को एक्सपैंड कर दिया गया। नाइनटीन सेवेंटी नाइन एटी में थर्टी लाख international और डोमेस्टिक ट्रैवलर्स ने इसको इस्तेमाल किया। तब एक ही टर्मिनल होता था टी वन। ये इंक्रीज्ड डिमांड देखते हुए नया टर्मिनल बनाया गया टी टू, जो कि टी वन से फोर टाइम्स बड़ा था एरिया में। ये नाइनटीन एटी सिक्स में खुला जब एशियन गेम्स होने वाली थी delhi में। उसके बाद सारी international फ्लाइट्स को टी टू में शिफ्ट कर दिया गया और टी वन भी कुछ साल बाद अपग्रेड हो गया, जिसके तीन पार्ट्स बन गए, टी वन ए, बी और सी। लॉन्ग हॉल फ्लाइट्स और international ट्रैवल के बढ़ने से पैसेंजर नंबर्स ऐसे ही ड्रामेटिकली बढ़ते रहे आई जी आई airport में। जेट इंजन में इंप्रूवमेंट से अब रेंज सिग्निफिकेंटली बढ़ गई, जिससे कई नई international डायरेक्ट फ्लाइट्स भी ऐड हो गई लिस्ट में। एयर india और ऐसी दूसरी मेजर एयरलाइंस का हब रहा delhi airport, और international कैरियर्स जैसे पैन एम, ब्रिटिश एयरवेज और एयर फ्रांस ने भी अपने प्लान्स में delhi को सेंटर में रखा। इंडियन इकोनॉमी में लिबरलाइजेशन के बाद एयर ट्रैवल में एकदम से एक्सप्लोजन देखने को मिला और हर कोई बंदा अब ट्रैवल करने लग गया। इसका मतलब था airport में और एक्सपेंशन की जरूरत है। aeroplanes भी इतने बड़े हो गए, नए वाइड बॉडी एयरक्राफ्ट जैसे एयरबस ए थ्री एटी और बोइंग सेवन फोर सेवन, इनको ज़्यादा लंबे रनवेज की जरूरत पड़ी, साढ़े तीन चार किलोमीटर लंबे। टर्मिनल्स में सुपर वाइड गेट्स भी बनाने पड़े इन बड़े एयरक्राफ्ट्स को एकोमोडेट करने के लिए। पैसेंजर्स की बात करें तो दो हज़ार छह सात में टी वन और T two one point two five crore passengers को ही हैंडल कर सकते थे, बल्कि वो कर रहे थे वन पॉइंट सिक्स फाइव Crore, जो ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट ज़्यादा है उससे। कंजेशन और बढ़ गई जब दूसरा रनवे खुला उसी साल, थ्री पॉइंट एट किलोमीटर लंबा टेन ट्वेंटी एट। इसमें एयरक्राफ्ट मूवमेंट तो बढ़ी, लेकिन पैसेंजर मूवमेंट ज़्यादा नहीं बढ़ पाई क्योंकि टी वन टी टू काफ़ी कंजस्टेड हो गए थे। एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ india को कुछ बहुत बड़ा करने की जरूरत थी बहुत कम टाइम में, क्योंकि अभी कॉमनवेल्थ गेम्स भी आने लगी थी। तो उन्हें भी एहसास होने लगा इस चीज़ का और उन्हें फिर प्राइवेट कंपनीज का सहारा लिया नए टर्मिनल्स और रनवेज बनाने के लिए, जिसमें हजारों करोड़ रुपए खर्च होने थे। इसलिए दो हज़ार छह में delhi airport के राइट्स को D I A L consortium को बेच दिया गया, जिसका फुल फॉर्म है delhi international airport लिमिटेड। और सिमिलरली mumbai airport के राइट्स को जी वी के ग्रुप को बेच दिया गया। डायल कंसोर्शियम जब बना तो इसमें चार मेजर स्टेक होल्डर्स थे, G M R group, Fraport, Malaysia airports और एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ india. नौ साल बाद मलेशिया airport ने अपना स्टेक बेच दिया जी एम आर ग्रुप को पाँच सौ पाँच Crore रुपए में, जिससे अब जी एम आर के पास चौंसठ परसेंट स्टेक है डायल में। इस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से आई जी आई में बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिला, जिसमें एक नया टर्मिनल टी थ्री और थर्ड रनवे भी खुल गया airport में दो हज़ार दस तक। ये नया terminal record time thirty seven months में पूरा कर दिया गया और इसके खुलने के बाद पूरे airport की कैपेसिटी बढ़कर हो गई three point four crore passengers per year. इस टर्मिनल और रनवे को बनाने के लिए चौदह हजार Crore रुपए लगे। इसके अलावा delhi गुड़गांव एक्सप्रेसवे भी खुला उसी टाइम के अराउंड, जो delhi से गुड़गांव के बीच नॉन स्टॉप कनेक्शन प्रोवाइड करता है। एक्सप्रेसवे airport के पास से ही निकलता है, इसलिए मल्टीपल अप्रोच रैंप्स बनाए गए उससे कनेक्ट करने के लिए। दो हज़ार दस कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए इतने अपग्रेड्स किए गए कुछ सालों के अंदर, और खुलने के बाद टी थ्री दुनिया का एट्थ largest टर्मिनल बन गया। सारी international फ्लाइट्स फिर इधर शिफ्ट कर दी गई टी वन और टी टू से। इसके अगले साल दो हज़ार ग्यारह में airport एक्सप्रेस लाइन भी खुल गई टी थ्री तक, जो कि देश में पहली ऐसी airport एक्सप्रेस बन गई। न्यू रनवे और टर्मिनल बनने से ये फायदा हुआ कि पहले से कई ज्यादा लोग एयर ट्रैवल करने लग गए, जिनमें से मेजोरिटी लोग पहली बार plane से ट्रैवल कर रहे थे। ऐसा इसलिए देखने को मिला क्योंकि पहले से कई ज्यादा फ्लाइट्स अब ऑपरेट कर सकती थी एक airport से, जो कि पहले कुछ प्लेयर्स ही डोमिनेट करते थे। डिमांड को देखते हुए नई एयरलाइंस भी आई इंडस्ट्री में, जिससे कंपटीशन बढ़ा और टिकट प्राइसेस गिरते चले गए। इसके अलावा कई नए एयर रूट्स भी बने जो कि पहले इतने ज्यादा वेल कनेक्टेड नहीं थे। नए लो कॉस्ट कैरियर्स जैसे इंडिगो और स्पाइस जेट ने इसका काफी फायदा उठाया। ये exponential growth early two thousands में देखा गया, जो कि अभी तक कंटिन्यू होता आ रहा है कुछ हद तक। टी थ्री खुलने के बाद टी टू को भी रेनोवेट किया गया टू थाउजेंड टेन में। उसके बाद अभी टी वन का रेनोवेशन चल रहा है, जिसमें सारे पुराने छोटे terminals T one A, B, C और डी को कंबाइन करके एक बड़ा टर्मिनल बनाया जा रहा है इस इंटरेस्टिंग गिटार शेप में। इसके नेक में गेट्स होंगे एरो ब्रिजेस के साथ, जहां प्लेन्स पार्क करेंगे, और बेस में एंट्री एग्जिट होगी टर्मिनल की। पूरा बनने के बाद चार Crore पैसेंजर्स को हैंडल कर पाएगा सिर्फ ये टर्मिनल। कोविड में दो साल एयरलाइन इंडस्ट्री बहुत बुरी हालत में थी, लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी टू से इतनी स्पीड से डिमांड बढ़ी है जो एयरलाइंस और एयरपोर्ट्स दोनों ने ही एक्सपेक्ट नहीं किया था। इसलिए टी वन की रेनोवेशन और नया फोर्थ रनवे जो बनाने का काम था वो बहुत स्पीड से किया गया कोविड कॉज्ड डिलेज के बाद। फोर्थ रनवे तो पिछले महीने ही खुल गया है। अब टोटल flight कैपेसिटी पंद्रह सौ से दो हज़ार फ्लाइट्स पर डे तक हो गया है। इसके अलावा दो एलिवेटेड टैक्सीवेज भी खुले हैं, जिससे प्लेन्स रोड को क्रॉस कर पाएंगे इस एलिवेटेड स्ट्रक्चर की मदद से। ये ऐसा पहला स्ट्रक्चर है india में। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि पहले अगर किसी plane को सदर्न रनवे से या नॉर्दर्न टर्मिनल या फिर नॉर्दर्न रनवे से सदर्न टर्मिनल में आना होता था तो उनको इस western टैक्सीवे के थ्रू जाना पड़ता था, जो कि बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता था और फ्यूल कंजम्पशन भी बढ़ाता था। तो इस एलिवेटेड टैक्सीवे से इनको एक शॉर्टकट मिल गया है दोनों पार्ट्स के बीच airport के, ताकि प्लेन्स आसानी से आना जाना कर सकें। और स्पेशली अब तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि फोर्थ रनवे भी खुल गया है। टी वन के एक्सपेंशन के बाद आई जी आई की टोटल कैपेसिटी हो जाएगी दस Crore पैसेंजर्स पर ईयर। उसके बाद टी टू को भी एक्सपैंड किया जाएगा और इसके बाद नया टी फोर बनाने का भी प्लान है डिमांड के हिसाब से। तो ये बनने के बाद टोटल कैपेसिटी हो जाएगी आई जी आई की चौदह crore passengers per year. Comparison के लिए आज दुनिया में सिर्फ दो ऐसे एयरपोर्ट्स हैं जिन्होंने दस Crore से ज्यादा पैसेंजर्स को हैंडल किया है एक साल में। एक है बीजिंग चाइना और दूसरा Atlanta U S A. Presently I G I में तीन ऑपरेशनल टर्मिनल्स हैं, टी वन और टी टू डोमेस्टिक ऑपरेशंस के लिए और टी थ्री मिक्स यूज, दोनों डोमेस्टिक और international operations. I G I airport पाँच हज़ार दो सौ एकड़ में फैला हुआ है और बिजिएस्ट airport है india में दो हज़ार नौ से।
दो हज़ार बाईस तेईस में नाइन्थ बिजिएस्ट airport था वर्ल्ड में पाँच पॉइंट नौ Crore पैसेंजर्स के साथ, और ये india का बिजिएस्ट cargo airport भी है। लगभग नौ लाख टन cargo ट्रांसपोर्ट हुआ था इससे दो हज़ार बाईस में। वैसे तो I G I one of the best airports हैं, लेकिन क्योंकि वो पार्ट्स में डेवलप हुआ था तो इसलिए कनेक्टिविटी इतनी अच्छी नहीं है सारे टर्मिनल्स के बीच। जैसे टी वन और टी थ्री के बीच एयर साइड कनेक्टिविटी नहीं है, यानी कोई international पैसेंजर अगर delhi में आ रहा है तो उसको पहले इमिग्रेशन क्लियर करनी पड़ेगी आगे डोमेस्टिक फ्लाइट्स में जाने के लिए। कई कनेक्टिंग पैसेंजर्स को ऐसे इश्यूज का सामना करना पड़ता है अगर उनकी दोनों फ्लाइट्स अलग अलग टर्मिनल से ऑपरेट करती हैं। अगर इमिग्रेशन करने के बाद कोई पैसेंजर दूसरे टर्मिनल में जाना भी चाहे तो इंटर टर्मिनल ट्रांसपोर्ट काफ़ी लिमिटेड है। बस शटल प्रोवाइड की गई है तीनों टर्मिनल्स के बीच जो हर बीस मिनट में चलती है। जहां टी टू और टी थ्री काफ़ी पास में है, टी वन तक जाने के लिए पंद्रह बीस मिनट लग जाते हैं ट्रैफिक सिचुएशन के हिसाब से। फ्यूचर में इन तीनों टर्मिनल्स को एयर train से कनेक्ट करने का भी प्लान है, लेकिन अभी वो अप्रूव नहीं हुआ। ना सिर्फ delhi, I G I airport पूरे नॉर्थ india का मेजर international हब है। वर्ल्ड वाइड एक सौ इकतालीस डेस्टिनेशंस में डायरेक्ट फ्लाइट्स जाती हैं इधर से इक्यावन कंट्रीज में, india के किसी भी airport से ज्यादा। इसलिए पंजाब, हरियाणा, यू पी, राजस्थान और उत्तराखंड के पैसेंजर्स आते हैं इधर train, बसेस और टैक्सी से international डेस्टिनेशंस पे जाने के लिए। तो आई जी आई airport से थोड़ा ट्रैफिक कम करने के लिए सारी मेजर स्टेट कैपिटल्स में international एयरपोर्ट्स बनाने चाहिए जो कि ज़्यादा फ्लाइट्स हैंडल कर पाएँ। इससे लोगों को delhi तक नहीं आना पड़ेगा और अपनी स्टेट से डायरेक्टली international फ्लाइट्स ले सकेंगे। क्योंकि अगर ऐसे ही चलता रहा तो अगले पंद्रह बीस सालों में चौदह Crore कैपेसिटी भी कम पड़ेगी। फ्यूचर में आई जी आई airport में और टर्मिनल्स और रनवेज भी ऐड नहीं किए जा सकते क्योंकि जगह कंस्ट्रेंड है। एक ऑप्शन है delhi का तीसरा airport Hindon airport को एक्सपैंड करने का, जिसका साइज अभी काफ़ी छोटा है मगर उसके आसपास भी ज़्यादा जगह नहीं है एक्सपैंड करने के लिए। Hindon airport जो कि एयरफोर्स स्टेशन के रूप में खुला था नाइनटीन सिक्सटीज़ में, तब से ये इंडियन एयरफोर्स का मेजर बेस रहा है। Palam Airport पर कमर्शियल फ्लाइट्स चलने के बाद काफ़ी एयरफोर्स के ऑपरेशंस को इधर शिफ्ट कर दिया गया था। delhi के नॉर्थ eastern डायरेक्शन में लाई करता है, लोनी गाजियाबाद में हिंडन नदी के पास, इसीलिए इसका नाम हिंडन है। एक ही रनवे है इसमें ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में दो पॉइंट सात किलोमीटर लंबा। इसको एक सिविल एनक्लेव में बदल दिया गया दो हज़ार सत्रह में, जिसमें एयरफोर्स के साथ कमर्शियल प्लेन्स भी चल सकते हैं। दोनों शेयर करते हैं रनवेज, ए टी सी और दूसरी फैसिलिटीज को। एक छोटा सा टर्मिनल बनाया गया इसके लिए, जहां से दो एयरलाइंस रीजनल फ्लाइट्स ऑपरेट करना शुरू हुई, लेकिन जनवरी दो हज़ार तेईस से दोनों ने अपनी सर्विस रोक दी है, यानी अभी कोई भी कमर्शियल ऑपरेशंस एक्टिव नहीं है। वहीं Safdarjung airport में भी फ्लाइंग क्लब को बंद कर दिया गया नाइन इलेवन के बाद से सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। अब ये सिर्फ यूज होता है V V I P helicopter flights के लिए आई जी आई airport तक, जिसे ज्यादातर प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर यूज करते हैं। हर महीने अस्सी से नब्बे हेलीकॉप्टर मूवमेंट्स होती हैं इस airport से। इसके अलावा एक डेढ़ किलोमीटर लंबी टनल भी बनाई गई है जो डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर के रेजिडेंस को Safdarjung airport से कनेक्ट करती है फास्टर मूवमेंट के लिए। तो सफदरजंग बंद पड़ा है, हिंडन में कोई भी कमर्शियल फ्लाइट्स अभी चल नहीं रही और आई जी आई airport में और एक्सपैंड करने की जगह नहीं है, तो फिर क्या करें? और अगर नॉर्दर्न स्टेट्स की कैपिटल्स में airport बनाने का काम नहीं चल रहा तो एन सी आर में एक और airport की तो जरूरत पड़ेगी। अगर एस्टिमेट्स की माने तो india का एयर पैसेंजर ट्रैफिक सात परसेंट से एनुअली ग्रो करेगा, यानी बीस साल में डबल हो जाएगा। इसका मतलब है जहां delhi airport से छह सात Crore पैसेंजर्स हर साल ट्रैवल करते हैं, वही फिगर बीस साल में हो जाएगी तेरह चौदह Crore पैसेंजर्स। आई जी आई तो अभी ही पीक टाइम्स में कंजस्टेड हो जाता है, जैसे पिछले साल सुनने को मिला था कि कई लोग घंटों खड़े रहे थे लाइन्स में और कईयों की फ्लाइट्स भी छूट गई थी टी थ्री से। इंडियन एयरलाइंस भी इस डिमांड को कैप्चर करने के लिए बड़े कदम ले रही है। पिछले साल जब टाटा ग्रुप ने एयर india को खरीदा तो उन्होंने पाँच सौ जेट्स ऑर्डर किए एयरबस और बोइंग से, जो हंड्रेड बिलियन डॉलर कॉस्ट करेंगे, यानी आठ लाख बीस हजार Crore रुपए। इसमें चार सौ नैरो बॉडी एयरक्राफ्ट होंगे और सौ वाइड बॉडी, जिसमें Airbus A three fifty, Boeing seven three seven और बोइंग सेवन एट सेवन भी हैं। इंडिगो ने भी जून दो हज़ार तेईस में पाँच सौ Airbus A three twenty neo family का ऑर्डर दिया चार लाख पचास हजार Crore रुपए में, जो कि इसे दुनिया में सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट ऑर्डर बना देता है सिंगल एयरलाइंस द्वारा। इनकी डिलीवरीज दो हज़ार चौबीस में शुरू होकर अगले दस पंद्रह सालों में पूरी होंगी। ऑलरेडी इंडिगो के पहले वाले ऑर्डर्स के चार सौ प्लेन्स आने अभी पेंडिंग है। ये पाँच सौ मिलाकर वो नौ सौ प्लेन्स पार कर गए हैं पेंडिंग ऑर्डर्स में, जो कि बहुत बड़ी फिगर है। तो अगर एयरलाइंस इतने बड़े ऑर्डर्स दे रही है तो इसका मतलब साफ है कि कई और एयरपोर्ट्स की ज़रूरत पड़ेगी देश को इतने सारे एयरक्राफ्ट्स को हैंडल करने के लिए। देश की हर स्टेट कैपिटल को मेजर international हब के रूप में डेवलप करना चाहिए, जिससे ट्रैफिक काफ़ी स्प्रेड आउट हो जाएगा, delhi में इतना प्रेशर नहीं पड़ेगा। तो अगर एन सी आर में नया airport बनाना ही है तो western साइड नहीं बना सकते क्योंकि वहाँ ऑलरेडी आई जी आई है और नॉर्थ eastern साइड पर हिंडन है, तो साउथ eastern साइड एक अच्छा ऑप्शन बचा। ग्रेटर noida में भी जगह थी airport बनाने की, लेकिन फ्यूचर में छह रनवेज तक एक्सपैंड करने में काफी मुश्किल हो जाता, प्लस वहाँ का लैंड भी थोड़ा एक्सपेंसिव पड़ता, इसलिए jewar को चूज किया गया। थोड़ा दूर जरूर है सिटी से, लेकिन western यू पी के पूरे रीजन के लिए एक्सेसिबल होगा। वैसे भी delhi के eastern साइड पर ही ज्यादा पॉपुलेशन रहती है, जैसे फरीदाबाद, गाजियाबाद, noida और ग्रेटर noida, और यू पी के मथुरा, आगरा, अलीगढ़ और बुलंदशहर से ज्यादा दूर नहीं है। jewar airport को पहली बार दो हज़ार एक में प्रपोज किया था, तब की यू पी गवर्नमेंट ने ताज international एविएशन सेंटर के रूप में। इसको दो हज़ार सात आठ में बनाया जाना था, लेकिन जी एम आर ने इसके प्लान्स को अपोज किया। उनका कहना था कि आई जी आई से सिर्फ सत्तासी किलोमीटर दूर एक नए international airport बनाने से आई जी आई पे ट्रैफिक और प्रॉफिट्स कम हो जाएंगे। जब नई यू पी गवर्नमेंट बनी दो हज़ार बारह में, तो उन्होंने इसे शिफ्ट करने का सोचा इतमादपुर विलेज फिरोजाबाद डिस्ट्रिक्ट में आगरा के पास। उन्होंने इसके लिए लैंड भी एलोकेट कर दिया था दो हज़ार चौदह में, मगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसे दोबारा शिफ्ट कर दिया jewar में। अगले साल दो हज़ार सत्रह में union chief secretary for aviation ने यू पी गवर्नमेंट को वार्न किया कि वो प्लानिंग प्रोसेस जल्दी से पूरा कर दे, क्योंकि हिसार airport भी यूनियन कैबिनेट की अप्रूवल मांग रहा था अपने airport को एक्सपैंड करने के लिए, ताकि वो एन सी आर रीजन को सर्व कर सकें, जिससे दोनों एयरपोर्ट्स की इन्वेस्टमेंट में डाइल्यूटेड रिटर्न्स देखने को मिलते, क्योंकि ट्रैफिक स्प्रेड आउट हो जाता दोनों में। तभी जल्दी से jewar airport की लैंड एलोकेशन शुरू हो गई और दो हज़ार उन्नीस में फ्लूगाफन ज्यूरिक ए जी, जो ज्यूरिक airport को ऑपरेट करते हैं स्विट्जरलैंड में, उन्होंने चालीस साल का टेंडर जीत लिया noida airport को बनाने और ऑपरेट करने के लिए। एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाई गई इस airport को बनाने, ऑपरेट और मैनेज करने के लिए, जिसका नाम दिया गया Yamuna international airport private limited. G M R के पास राइट ऑफ फर्स्ट रिफ्यूजल था कोई भी नया airport बनने के लिए जो डेढ़ सौ किलोमीटर से कम दूरी पर बने आई जी आई से। कॉन्ट्रैक्ट टर्म्स के हिसाब से जी एम आर उस airport पर बिड कर सकते और उनको कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता अगर उनकी बिड हाईएस्ट बिडर से टेन परसेंट कम भी होती तो। लेकिन फ्लूगाफन ज्यूरिक ने जीत ली बिड हालांकि विनिंग बिड का नंबर उन्होंने पब्लिक नहीं किया, लेकिन हमें इतना पता है कि airport खुलने के छठे साल से फ्लूगहाफेन एक फिक्स्ड फी देगी Noida international airport अथॉरिटी को हर पैसेंजर के लिए। ऐसी ही कुछ पिछली डील से हम अंदाजा लगा सकते हैं डेढ़ सौ दो सौ रुपये पर पैसेंजर की फी दी जाएगी गवर्नमेंट को airport खुलने के छह साल बाद से, और बाकी सारा रेवेन्यू ऑपरेटर अपने पास ही रखेगा। फ्लूगहाफेन ज्यूरिख के आठ एयरपोर्ट्स हैं साउथ अमेरिका में और अब वो साउथ और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में एक्सपैंड कर रहे हैं, जैसे india, इंडोनेशिया और फिलीपींस। noida airport के प्लान के हिसाब से पूरे airport को चार फेजेस में बनाया जाएगा। इसके फेजेस में कुछ कंफ्यूजन है क्योंकि अलग अलग सोर्सेस में अलग अलग फेजेस दिए गए हैं। हम मोटा मोटा चार फेजेस लेके चलेंगे। फेज वन में दो स्टेजेस हैं, जिसमें पहले सिर्फ आधा टर्मिनल खोला जाएगा one point two crore passenger capacity के साथ, फिर उसके अगले साल बचा हुआ टर्मिनल भी खुल जाएगा, जिससे टोटल टर्मिनल की कैपेसिटी हो जाएगी तीन crore passengers per year. Terminal one बाईस एकड़ एरिया में फैला होगा नॉर्दर्न साइड पर, एक ईस्ट वेस्ट अलाइंड रनवे के साथ टेन ट्वेंटी एट। वैसे अगर आपको नहीं पता तो रनवे नंबर्स का स्पेशल मीनिंग होता है। उनको जीरो वन से थ्री सिक्स के बीच में कोई नंबर दिया जाता है, जिसका मीनिंग होता है रनवे की हेडिंग की मैग्नेटिक डायरेक्शन डिग्रीज में, जिसका लास्ट जीरो हटा दिया जाता है। यानी किसी रनवे का नंबर है जीरो नाइन तो वो डायरेक्ट ईस्ट पॉइंट करता है नाइन्टी डिग्री पे, रनवे एटीन साउथ पॉइंट करेगा one eighty degree, runway twenty seven west point करेगा टू सेवेंटी डिग्री और रनवे थर्टी सिक्स सीधा नॉर्थ पॉइंट करेगा थ्री सिक्सटी डिग्रीज। यहाँ नंबरिंग में जीरो के बजाय थ्री सिक्सटी डिग्री यूज करते हैं क्योंकि वो ईजी रहता है। अगर कोई plane टेक ऑफ और लैंड कर रहा है रनवे जीरो नाइन पर तो उसकी डायरेक्शन नाइन्टी डिग्री होगी पूरी ईस्ट, और क्योंकि रनवे को यूजुअली दोनों डायरेक्शन से यूज किया जा सकता है इसलिए दोनों डायरेक्शंस के नंबर्स अलग होते हैं। जैसे noida airport में रनवे वन जीरो का मीनिंग होगा हंड्रेड डिग्री ईस्ट और दूसरी साइड रनवे टू एट का मीनिंग होगा टू एटी डिग्री। इन दोनों नंबर्स का डिफरेंस हमेशा एटीन आता है, यानी वन एटी डिग्री। अगर किसी airport में एक से ज्यादा रनवेज हैं सेम डायरेक्शन में तो उनके नंबर्स को एल, सी और आर से सफिक्स किया जाता है, यानी लेफ्ट, सेंटर और राइट। तभी delhi airport के दोनों रनवेज के नंबर हैं eleven L twenty nine R और eleven R twenty nine L. Anyway, Noida airport पे वापस आते हैं। इसमें phase वन की कंस्ट्रक्शन शुरू हो चुकी है और अगले साल तक इसका फर्स्ट स्टेज खुलने की उम्मीद है। उसके बाद फेज टू बनाया जाएगा, वो भी दो स्टेजेस में जैसे फेज वन होगा, एक नया रनवे और टर्मिनल। टर्मिनल को भी दो हिस्सों में ओपन किया जाएगा। टोटल दोनों फेजेस को बनाने के लगभग तीस हजार Crore रुपए लगेंगे और टोटल कैपेसिटी सात crore passengers per year हो जाएगी। फिर इसके कुछ सालों बाद जब ऐसा लगेगा कि डिमांड है और इसे और एक्सपैंड किया जा सकता है तो इसके फेज थ्री और फेज फोर पर काम स्टार्ट किया जाएगा, जिसमें चार नए रनवेज और दो तीन नए टर्मिनल्स खुलेंगे। बारह Crore पैसेंजर्स तक कैपेसिटी हो जाएगी दो हज़ार चालीस पचास तक। हाँ, ये बहुत दूर फ्यूचर का प्लान है, पता नहीं होगा भी कि नहीं होगा या बीच में रुक जाएगा। तो अभी सिर्फ ये दोनों फेजेस ही प्लान है। फेज थ्री और फोर ज्यादातर मार्केटिंग का ही पार्ट है। एक सेकंड के लिए अगर सोचें कि छह रनवेज बन गए तो ये दुनिया में थर्ड largest airport बन जाएगा, लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली तब तक और भी एयरपोर्ट्स बन चुके होंगे इससे भी बड़े। प्रेजेंटली सिर्फ यू एस ए के शिकागो और डैलस एयरपोर्ट्स के आठ और सात रनवेज हैं और एम्स्टर्डम, डेनवर, डिट्रॉइट और बॉस्टन एयरपोर्ट्स सबके छह रनवेज ही हैं। noida airport को पास के यमुना एक्सप्रेसवे से कनेक्ट किया जाएगा और noida मेट्रो की एक नई लाइन बनाने का भी प्लान है, एक्वा लाइन के नॉलेज पार्क टू स्टेशन से airport तक। दुनिया में delhi के अलावा कुछ और मेजर सिटीज़ हैं जहां मल्टीपल ऑपरेशनल एयरपोर्ट्स हैं। सबसे बड़े एग्जांपल्स हैं न्यूयॉर्क सिटी और लंदन। पहले लंदन को देखते हैं। ये दुनिया का बिजिएस्ट सिटी airport सिस्टम है पैसेंजर ट्रैफिक नंबर्स पर। ग्रेटर लंदन में छह एक्टिव कमर्शियल एयरपोर्ट्स हैं, टोटल अठारह Crore पैसेंजर्स के साथ। इनमें से सबसे बड़ा हीथ्रो airport है, फिर गैटविक airport और उसके बाद बाकी आते हैं। वहीं न्यूयॉर्क में सात कमर्शियल एयरपोर्ट्स हैं चौदह Crore ईयरली पैसेंजर्स के साथ, मगर इनमें से सिर्फ तीन ही मेजर एयरपोर्ट्स हैं, जे एफ के, न्यूयॉर्क और लाग्वार्डिया। क्या एक सिटी में मल्टीपल एयरपोर्ट्स बनाना अच्छा आइडिया है या नहीं? इन एयरपोर्ट्स के बनने का भी सिमिलर रीजन था जो delhi airport का है। कंजेशन कम करना एक airport और उसके आसपास के एरिया से, एक्सपेंशन में दिक्कत। इसके बेनिफिट्स तो हैं dividing traffic, ease of congestion और अलग अलग एयरपोर्ट्स के बीच में कंपटीशन, जिससे लोअर प्राइसेस, बेटर सर्विसेज और ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल हो पैसेंजर्स के लिए। बेहतर एक्सेसिबिलिटी भी एक बेनिफिट है। अलग अलग airport सिटी के अलग अलग पार्ट्स में लोकेटेड होते हैं तो पैसेंजर्स अपने पास वाले एयरपोर्ट्स को ज़्यादा यूज़ करते हैं। कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं मल्टीपल एयरपोर्ट्स की। एफिशिएंसी कम हो जाती है क्योंकि कुछ फैसिलिटीज और सर्विसेज को अलग अलग एयरपोर्ट्स में डुप्लीकेट करना पड़ता है, कोई इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल नहीं होता। ए टी सी को मैनेज करना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। लंदन एक बढ़िया एग्जाम्पल है, वहाँ छह कमर्शियल एयरपोर्ट्स होने से सारा एयर स्पेस स्ट्रक्चर बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। अलग अलग एयरपोर्ट्स के बीच एयर ट्रैफिक को कोऑर्डिनेट करना और एयर ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम को देखना कि वो सेफ्टी और एफिशिएंसी को बरकरार रखे, काफ़ी डिफिकल्ट होता है। इसके अलावा इंटरकनेक्शन प्रॉब्लम्स भी आ सकती हैं। मान लो किसी का लेओवर हो उस सिटी में जहां मल्टीपल एयरपोर्ट्स हैं और flight एक airport पे लैंड होगी और दूसरे से टेक ऑफ करेगी, तो बहुत डिफिकल्ट होता है ट्रांसफर करना एक airport से दूसरे airport तक। मल्टीपल एयरपोर्ट्स के बीच रिलायबल कनेक्शन होना भी जरूरी है एक्सप्रेस railway लाइंस की मदद से। इसके अलावा कई लोग कंफ्यूज भी हो जाते हैं, कई बार वो गलत airport से flight बुक कर देंगे जहां तक उनको पहुंचने में काफी दिक्कत होगी। लंदन ने भी ऐसे इश्यूज को सॉल्व करने के लिए कुछ बेसिक कदम उठाए हैं, जैसे डाइवर्स airport रोल्स। लंदन के एयरपोर्ट्स अलग अलग रोल्स को सर्व करते हैं, जैसे हीथ्रो एक मेजर international हब है, गैटविक में लेजर और बिजनेस ट्रैफिक का मिक्सचर आता है, लंदन सिटी airport ज्यादातर बिजनेस ट्रैवल पर फोकस्ड है और लूटन और स्टैनस्टेड ज्यादातर लो कॉस्ट कैरियर्स के लिए पॉपुलर है। ऐसी स्पेशलाइजेशन से कुछ फायदा तो होता है क्योंकि अलग अलग पैसेंजर्स अलग अलग एयरपोर्ट्स में स्प्रेड आउट हो जाते हैं। हम भी लंदन से ऐसे ही कुछ लेसन्स ले सकते हैं जिससे हम आई जी आई और noida international एयरपोर्ट्स को अच्छे से मैनेज कर सकें। एक छोटी सी अनाउंसमेंट है, मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी मेट्रो मैप्स बनाने के लिए, इसलिए मैंने पूरे mumbai ट्रांजिट सिस्टम के ऊपर दो मैप्स बनाए हैं, एक ज्योग्राफिकल और एक सिंप्लीफाइड। इसके डिजिटल और प्रिंटेड पोस्टर्स आप डायरेक्टली खरीद सकते हैं नीचे दिए गए लिंक से। इससे आप चैनल को डायरेक्टली भी सपोर्ट कर पाएंगे। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।